नमस्कार दोस्तों, CASS classes में मैं चंद्रहास एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। और फिर से हम एक बार इस वीडियो में Haryana GK के प्रैक्टिस सेटों की शुरुआत करेंगे। Haryana GK के बेहतरीन तरीके से प्रैक्टिस सेट करवाएंगे। Haryana GK के वो क्वेश्चन हम इस वीडियो में करवाएंगे जो HSSC वाला लगातार पूछता रहा है और भविष्य के अंदर जो भी एग्जाम होंगे उसके अंदर वो HSSC वाला फिर से पूछेगा। ठीक है, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर बने रहिएगा। वीडियो पर अपना प्यार और सहयोग हमारे साथ में लगातार बरकरार रखिएगा। जितना प्यार और सहयोग आप सभी ने हमारी वीडियो के ऊपर दिया है उतना ही प्यार और सहयोग आप इस वीडियो को भी दीजिएगा। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम हरियाणा के प्रैक्टिस सेट करेंगे, Haryana GK के बेहतरीन क्वेश्चन इस वीडियो के अंदर देखेंगे। आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है कि संतोष यादव पर्वतारोही जिनका संबंध कौन से डिस्ट्रिक्ट से है, ये क्वेश्चन आपको आता है, लेकिन हम आपको सिखाएंगे कि एक पर्सन से और पर्सन कैसे बनाने हैं, एक ही पर्सन से अलग-अलग पर्सनों को कैसे करना है, वो चीजें हम आपको सिखाएंगे। ये पूछ रहा है कि संतोष यादव जो पर्वतारोही है, संतोष यादव पर्वतारोही, इनका संबंध कहां से है, तो आप बताएंगे रेवाड़ी से। अब ये संतोष यादव जो पर्वतारोही है किस कारण से प्रसिद्ध है, इसके पीछे क्या उद्देश्य रहा है कि संतोष यादव पर, पर्वतारोही प्रसिद्ध है? क्योंकि यह हरियाणा की प्रथम महिला है जिसने दो बार माउंट एवरेस्ट को फतेह किया था लगातार। माउंट एवरेस्ट को दो बार फतेह करने वाली संतोष यादव का संबंध रेवाड़ी से है। इनका जन्म संतोष यादव का 1969 के अंदर हुआ था और ये संतोष यादव जिसने पहली बार माउंट एवरेस्ट को फतेह किया था 10 मई उन्नीस सौ बानवे में, और दूसरी बार भी इसी दिन 10 मई उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर माउंट एवरेस्ट को फतेह किया था। याद रखिएगा, संतोष यादव पर्वतारोही जिनका संबंध रेवाड़ी से है और हरियाणा के सबसे युवा पर्वतारोही जिसमें नाम आता है नरेंद्र सिंह या नरेंद्र यादव है, जो नेहरूगढ़ गांव रेवाड़ी से पढ़ते हैं। तो आप बताएंगे संतोष यादव रेवाड़ी से, रेवाड़ी जिसका नाम रेवती के नाम पर, रेवती बलराम की पत्नी, बलराम श्री कृष्ण का भाई, और श्री कृष्ण बलराम को दाऊजी कहता था। दाऊजी का मंदिर बंचारी में पड़ता है और बंचारी पलवल में पड़ता है और पलवल को कॉटन सिटी कहते हैं, कॉटन हब के नाम से सिरसा को जानते हैं। सबसे ज्यादा कपास सिरसा में होता है। लेकिन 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 आपने याद रखना है कि हरियाणा में सूती धागे का उद्योग कौन से जिले का प्रसिद्ध है? फतेहाबाद का। और फतेहाबाद में हरियाणा की पहली कॉटन मिल लगी थी। हरियाणा की पहली कॉटन मिल कौन से डिस्ट्रिक्ट में लगी थी? तो आप बताएंगे फतेहाबाद में। और फतेहाबाद में कॉटन की पहली मिल कब लगी थी? तो आप बताएंगे उन्नीस सौ तिरसठ के अंदर लगी थी। तो संतोष यादव ने पहली बार माउंट एवरेस्ट फतेह किया 10 मई उन्नीस सौ बानवे से, बानवे में, दूसरी बार उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर फतेह किया था। ये याद रखिएगा, आपने याद रखना है स्टूडेंटों कि उन्नीस सौ बानवे के अंदर पानीपत दूसरी बार डिस्ट्रिक्ट बना था। पानीपत दोबारा जिला कब बनाया गया था? उन्नीस सौ बानवे में। और पंचकुला के यादविंदर गार्डन से, पंचकुला के यादविंदर गार्डन से आमों के मेले की शुरुआत भी कब हुई थी? तो आप बताएंगे उन्नीस सौ बानवे से। उन्नीस सौ बानवे से पंचकुला से आमों के मेले की शुरुआत हुई थी। कहने का मतलब आमों के मेले की शुरुआत तो उन्नीस सौ बानवे से, और सूरजकुंड का मेला जिसमें भारत के सारे शिल्पी व कलाकार भाग लेते हैं, वो सूरजकुंड मेला जो फरीदाबाद में लगता है उसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ छियासी में। लेकिन पहली बार सूरजकुंड का मेला लगा था उन्नीस सौ सतासी के अंदर, याद रखें, ठीक है। तो ये सभी पॉइंट याद रखना। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। अरे एक से एक बेहतरीन क्वेश्चन करवाएंगे और एक पर्सन से और पर्सन कैसे बनते हैं वो भी हम आपको इस वीडियो के अंदर सिखाएंगे। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो पर अंत तक हमारे साथ में जरूर बने रहिएगा। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। अच्छा एकदम बेहतरीन तरीके से करवाएंगे। ये नेक्स्ट पर्सन है, कोहिनूर समाचार पत्र के संपादक कौन से स्वतंत्रता सेनानी थे? ये पूछ रहा है कि कोहिनूर जो समाचार पत्र है, कोहिनूर समाचार पत्र, इसके संपादक कौन से हुआ करते थे, कौन व्यक्ति हुआ करते थे कोहिनूर? तो आप बताएंगे बाल मुकुंद गुप्त। कोहिनूर समाचार पत्र के संपादक वो कौन स्वतंत्रता सेनानी थे? बाल मुकुंद गुप्त। बाल मुकुंद गुप्त जिनका संबंध कहां से रहा है? तो आप बताएंगे गुड़ियानी से। गुड़ियानी कहां पड़ता है? रेवाड़ी के अंदर। ये गुड़ियानी पहले झज्जर में था और वो झज्जर पहले कहां हुआ करता था? तो आप बताएंगे रोहतक के अंदर। इनके गुरु का नाम, बाल मुकुंद गुप्त के गुरु का नाम होद्दू खा था। ख्याल गायक बाल मुकुंद गुप्त है जिनका गुरु होद्दू खा था, और ये बाल मुकुंद गुप्त गुड़ियानी से है। और इन्होंने इनका बाल मुकुंद गुप्त का हिंदी और उर्दू के ऊपर समान अधिकार था। हिंदी में हिंदुस्तान, हिंदी में हिंदुस्तान और हिंद बंगवासी, हिंदी में हिंदुस्तान और हिंद बंगवासी समाचार पत्र निकाला था। और उर्दू में अखबार ए चुनार, उर्दू में अखबार ए चुनार और कोहिनूर समाचार पत्र निकाला था। किसने? बाबू बाल मुकुंद गुप्त ने। लेकिन आपसे पूछे कि बीरबल का छत्ता नारनौल में, और बीरबल का जो छत्ता है उसका दूसरा नाम है राय मुकुंद दास का छत्ता। बीरबल का छत्ता जिसे हम कहते हैं राय मुकुंद दास का छत्ता, और वो कहां पर पड़ता है? तो आप बताएंगे नारनौल के अंदर पड़ता है। क्लियर है? क्लियर रखना है। उसके बाद में देखें नेक्स्ट पॉइंट, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे भाई, एकदम मजा आएगा देखना, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, एकदम बेहतरीन तरीके से पढ़ेंगे। और कौन सा प्रश्न है वो देखें। खिलाड़ी राम मेहर सिंह का संबंध किससे है? तो आप बता देंगे कबड्डी से। चा, पैदल चाल से संबंधित है चांदराम, चांदराम पैदल चाल, और राम मेहर सिंह जो खिलाड़ी है वो किससे संबंधित है? तो आप बताएंगे कबड्डी से। हरियाणा में कौन सी भैंस की नस्ल प्रसिद्ध है? तो आप बताएंगे मुर्रा। ये सभी को मालूम है हरियाणा में मुर्रा नस्ल की जो भैंस है ये प्रसिद्ध है। लेकिन मुर्रा भैंस अनुसंधान केंद्र कहाँ है? मुर्रा भैंस अनुसंधान केंद्र के बा, बात करें कि मुर्रा भैंस अनुसंधान केंद्र कहाँ है तो आप बताएंगे नारनौंद में। नारनौल नहीं, नारनौंद। और ये नारनौंद कहां पड़ता है तो आप बता देना हिसार में, और हिसार की एक विधानसभा सीट का नाम है नारनौंद। हरियाणा में सबसे ज्यादा विधानसभा की सीट कहां है तो आप बताएंगे हिसार में। कितनी सीटें हैं? सात सीटें हैं, जिसमें से एक एससी रिजर्व सीट उकलाना है और उसी उकलाना के रहने वाले हैं पीयूष गोयल, और वर्तमान में वो हरियाणा सरकार के अंदर रेल मंत्री, सॉरी भारत सरकार में रेल मंत्री है पीयूष गोयल। लेकिन रेलवे बोर्ड का गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ पांच में रेलवे बोर्ड का गठन लॉर्ड कर्जन के समय के दौरान किया गया था। इससे दो घटा दे उन्नीस सौ तीन। अरे कालका से शिमला तक नैरो गेज रेल लाइन बिछाई गई थी उन्नीस सौ तीन में, लॉर्ड कर्जन ने ही इसको हरी झंडी दिखाया था। लेकिन कालका से शिमला जो नैरो गेज रेल लाइन चलती है उसे वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में, विश्व विरासत सूची में कब जोड़ा गया था? दो हज़ार आठ में। पंचकुला IT park कब बना था? दो हज़ार आठ में। हरियाणा शतरंज संघ का गठन कब हुआ था? दो हज़ार आठ में। रेवाड़ी में सैनिक स्कूल कब बना था? दो हज़ार आठ में। महात्मा गांधी तापीय विद्युत उत्पादन संयंत्र झज्जर में कब बना था? दो हज़ार आठ में। पलवल कब बना था? दो हज़ार आठ में। भगवत दयाल शर्मा मेडिकल कॉलेज रोहतक कब बना था? दो हज़ार आठ में। नरेगा के तीसरे चरण की शुरुआत कब हुई थी? दो हज़ार आठ में नरेगा के तीसरे चरण की शुरुआत हुई थी। याद रखें, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, एकदम जहर तरीके से हरियाणा जीके पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट पर्सन देखें भाई, अंतरिक्ष अंतरिक्ष अभियान में कल्पना चावला की मृत्यु कब हुई थी? ये क्वेश्चन आपको आता है, श्योर है कि ये क्वेश्चन आपको आता है, लेकिन इसी पर्सन से और पर्सन क्या-क्या बनेंगे वो हम आपको सिखाएंगे। हम आपको सिखाएंगे कि इसी पर्सन से और पर्सन कैसे बनेंगे, कौन-कौन से पर्सन उठेंगे यहां से, कौन-कौन से पर्सन बनेंगे और कौन-कौन से पर्सन HSSC वाला आपसे पूछेगा। ये पूछ रहा है कि कल्पना चावला की मृत्यु कब हुई थी, तो कल्पना चावला की यदि मृत्यु पूछे कब हुई थी तो इससे आसान कोई हरियाणा जीके में क्वेश्चन नहीं है। कल्पना चावला की मृत्यु कब हुई थी तो आप बताएंगे एक फरवरी दो हज़ार तीन के अंदर कल्पना चावला की मृत्यु हुई थी। एक फरवरी दो हज़ार तीन में कल्पना चावला, जिसका जन्म उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था और हरियाणा का पहला सैनिक स्कूल कुंजपुरा करनाल में उन्नीस सौ इकसठ में खुला था। अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी। गोवा पुर्तगालियों से स्वतंत्र उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था और विश्व का प्रथम व्यक्ति अंतरिक्ष यात्री, विश्व का प्रथम व्यक्ति जो अंतरिक्ष में गया था यूरी गागरिन उन्नीस सौ इकसठ में। लेकिन कल्पना चावला अंतरिक्ष में गई थी उन्नीस सौ छियानवे में। याद रखें, हरियाणा में शराबबंदी कानून लागू हुआ था एक जुलाई उन्नीस सौ छियानवे से एक अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे तक। और उ-, उन्नीस सौ छियानवे में हरियाणा की माटी का पहला राष्ट्रीय समाचार पत्र दैनिक हरिभूमि निकला था, कहां से? रोहतक से। और उन्नीस सौ छियानवे में ही चरखी दादरी विमान दुर्घटना हुई थी जिसमें तीन सौ उनचास लोग मारे गए थे। और उन्नीस सौ छियानवे में ही चौधरी देवीलाल ने लोकदल पार्टी बनाई थी और लोकदल का नाम बदलकर इंडियन नेशनल लोकदल उन्नीस सौ अट्ठानवे में किया गया था। लेकिन आपसे पूछे कि हरियाणा की पहली क्षेत्रीय पार्टी कौन सी है तो आप बताएंगे हरियाणा विशाल पार्टी, हरियाणा की पहली क्षेत्रीय पार्टी, रूरल पार्टी पूछे आपसे, पहली क्षेत्रीय पार्टी पूछे तो विशाल पार्टी। और हरियाणा विशाल पार्टी कब बनी थी तो आप बताएंगे उन्नीस सौ सड़सठ में। हरियाणा विशाल पार्टी किसने बनाई थी तो आप बताएंगे राव बीरेंद्र सिंह ने। और राव बीरेंद्र सिंह जो हरियाणा के सबसे कम समय तक विधानसभा अध्यक्ष रहे थे, सबसे ज्यादा समय तक विधानसभा अध्यक्ष सरदार तारा सिंह थे, और सबसे ज्यादा बार विधानसभा अध्यक्ष कौन बने थे तो आप बताएंगे हरमिंदर सिंह चड्ढा बने थे। कितनी बार बने थे? तीन बार बने थे। तो हरियाणा विशाल पार्टी जिसका चुनाव चिन्ह था उगता हुआ सूर्य, जो हरियाणा की पहली क्षेत्रीय पार्टी थी, जो राव बीरेंद्र सिंह ने बनवाई थी, बनाई थी, जो उन्नीस सौ सड़सठ में बनी थी। लेकिन हरियाणा विकास पार्टी, हरियाणा विकास पार्टी जो चौधरी बंसीलाल ने बनाई थी, हरियाणा विकास पार्टी जो चौधरी बंसीलाल ने बनाई, कौन सी पार्टी है भैया? विकास पार्टी। हरियाणा विकास पार्टी चौधरी बंसीलाल ने बनाई थी। कब बनाई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में। अरे महम सरकारी चीनी मिल कब बनी थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में। और कुरुक्षेत्र आकाशवाणी केंद्र कब बना था? उन्नीस सौ इक्यानवे में। याद रखिएगा उन्नीस सौ इक्यानवे में। पानीपत को रद्द कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यानवे में। और शीतला माता मंदिर बोर्ड और मनसा माता मंदिर बोर्ड कब बना था? उन्नीस सौ इक्यानवे में। याद रखना बहुत अच्छे तरीके से। और हरियाणा विकास पार्टी भी उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर ही बनी थी, उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर ही बनी थी, जिसका चुनाव चिन्ह लड़का लड़की हुआ करता था। हरियाणा विकास पार्टी जिसका चुनाव चिन्ह क्या हुआ करता था तो आप बताएंगे लड़का लड़की जिसका चुनाव चिन्ह हुआ करता था। ये पॉइंट आपने एकदम जहर तरीके से याद रखने, एकदम मस्त तरीके से याद रखने। भाई हरियाणा जीके में आप घुमा दोगे, अरे आप किसी को भी घुमा दोगे, आप वीडियो को अंत तक देखें, आप किसी को भी घुमा दोगे। हमारे साथ में जुड़ो आप हरियाणा जीके में बेहतरीन। भाई साहब आप हरियाणा जीके को बखेर दोगे, मिनटों में बखेर दोगे आप, देखना। अरे आपके माइंड की क्षमता बहुत ज्यादा है, आप कुछ भी कर सकती है, ये तो हरियाणा जीके है बस। उसके बाद में है संदेश नामक साप्ताहिक समाचार पत्र किसने निकाला? ये प्रश्न भी आपको आता है, लेकिन इसी प्रश्न से और प्रश्न क्या-क्या बनेंगे वो देखें। ये प्रश्न पूछ रहा है कि संदेश नामक साप्ताहिक समाचार पत्र है, ये किसने निकाला था? तो आप बताएंगे उन्नीस सौ तीस में ये समाचार पत्र भिवानी से निकला था। और ये किसने निकाला था? पंडित नेकीराम शर्मा ने निकाला था। संदेश नामक समाचार पत्र उन्नीस सौ तीस में भिवानी से, उन्नीस सौ तीस में भिवानी से किसने निकाला था? पंडित नेकीराम शर्मा ने निकाला था। और ये पंडित नेकीराम शर्मा जिसका जन्म अठारह सौ सतासी में कैलंगा गांव रोहतक में हुआ था। अठारह सौ सतासी में सौ जोड़ दे उन्नीस सौ सतासी पहली बार सूरजकुंड का मेला लगा था उन्नीस सौ सतासी में। बुढ़ापा पेंशन की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ सतासी में। चौधरी देवीलाल दूसरी बार मुख्यमंत्री बना था उन्नीस सौ सतासी में। और श्री कृष्ण संग्रहालय कुरुक्षेत्र में बना था उन्नीस सौ सतासी में। लेकिन सौ घटा दे अठारह सौ सतासी।
हरियाणा के अंदर कांग्रेस की दूसरी शाखा हिसार में खुली थी अठारह सौ सतासी में। किसके प्रयासों से? लाला लाजपत राय के प्रयासों से। और लाला लाजपत राय जिसका राजनीतिक कार्य क्षेत्र कौन सा शहर हुआ करता था, तो आप बताएंगे हिसार। और हिसार जिसका पुराना क्या नाम है? ईसुयार। किसने बसाया था? फिरोज शाह तुगलक ने। कौन सी शताब्दी में बसाया था? तो आप बताएंगे चौदहवीं शताब्दी में बसाया था। और कब बसाया था? तेरह सौ चौवन में। तेरह सौ चौवन जिसमें सात चार सौ साल जोड़ दे, आप बताएंगे सत्रह सौ चौवन। अरे सत्रह सौ चौवन में अहमद शाह अब्दाली और मराठे आपस में लड़े थे फरीदाबाद में। हम पानीपत की तीसरी लड़ाई का जिक्र नहीं कर रहे, लेकिन पानीपत की तीसरी लड़ाई से पहले अहमद शाह अब्दाली और मराठे फरीदाबाद में लड़े थे आपस में सत्रह सौ चौवन के अंदर। दो सौ साल जोड़ दे उन्नीस सौ चौवन मनोहर लाल खट्टर का जन्म हुआ था। तो ये याद रखें। संदेश नामक साप्ताहिक समाचार पत्र पंडित नेकीराम शर्मा ने उन्नीस सौ तीस में निकाला था भिवानी से। ये पंडित नेकीराम शर्मा बाल गंगाधर तिलक के सदस्य बने थे, बाल गंगाधर तिलक की होम रूल लीग के सदस्य बने थे उन्नीस सौ सोलह में। और जब उन्नीस सौ चौदह से लेकर अठारह तक वर्ल्ड वार चला था, उस वर्ल्ड वार में हरियाणा में सैनिक भर्ती का मुख्य केंद्र रोहतक था और उस सैनिक भर्ती का विरोध पंडित नेकीराम शर्मा ने किया था। और उस रोहतक से बाईस हजार एक सौ चौवालीस सैनिक भर्ती हुए थे, जिसका विरोध पंडित नेकीराम शर्मा ने किया था, याद रखना है। और ये पंडित नेकीराम शर्मा जिसकी डेथ उसी समय हुई थी जब कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी बनी थी। पंडित नेकीराम शर्मा जिसकी डेथ उन्नीस सौ छप्पन में होती है, कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी उन्नीस सौ छप्पन में बनती है और कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी की डी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद रखता है। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जिनके सपनों का शहर फरीदाबाद है और फरीदाबाद जो शाहजहां के शासनकाल में शेख फरीद की याद में बसाया गया था। हरियाणा में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला फरीदाबाद है, जनसंख्या में सबसे बड़ा जिला फरीदाबाद है, लेकिन जनसंख्या में सबसे छोटा जिला पंचकुला है। और याद रखिएगा क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला सिरसा है और सिरसा जिसका क्षेत्रफल बयालीस सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर सिरसा का क्षेत्रफल है। तो ये चीजें याद रखें। अशोक स्तंभ की लिपि क्या है? अशोक स्तंभ की जो लिपि है वो ब्राह्मी लिपि है। अशोक स्तंभ की जो लिपि है वो कौन सी है? ब्राह्मी लिपि, ब्राह्मी लिपि। और टोपरा स्थित अशोक स्तंभ को दिल्ली को लेकर गया था? टोपरा अंबाला, टोपरा अंबाला स्थित अशोक स्तंभ को दिल्ली कौन लेकर गया था? तो आप बताएंगे दिल्ली को, दिल्ली में किसने रखवाया था? फिरोज शाह तुगलक ने। और फिरोज शाह तुगलक ने कौन कौन से शहर बसाए थे? तो आप बताएंगे हिसार और फतेहाबाद। फतेहाबाद तेरह सौ बावन में बसाया गया है। फिरोज शाह तुगलक ने अपने पुत्र फतेह खां के नाम पर बसाया गया है, उसके नाम पर बसाया गया था। तो ये चीजें आप बहुत अच्छे तरीके से याद रखें, आप हमारे साथ में जुड़ें और बेहतरीन तरीके से हरियाणा जीके सीखें। रोज आपको हरियाणा जीके के प्रैक्टिस सेट मिलेंगे। अब की बार आप एग्जामों को चुटकियों में बखेर देंगे। अरे आप एग्जाम आने दो हरियाणा के, हरियाणा जीके को आप बखेर देंगे। आप हमारे साथ में जुड़े, और भाई साहब बेहतरीन हरियाणा जीके सीखें, एकदम बेहतरीन मज़ेदार हरियाणा जीके सीखें। तो इस हरियाणा जीके की क्लास में इतना ही, और नेक्स्ट क्लास हम बहुत जल्द लेकर आएंगे आपके लिए धमाकेदार हरियाणा जीके का प्रैक्टिस सेट। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे दोस्तों बहुत जल्द। उस समय तक आप हमारे साथ में बने रहें, आप अपना प्यार और सहयोग लगातार हमारे साथ में बरकरार रखिएगा, बनाकर रखिएगा। तो जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा, जय जवान और जय किसान। धन्यवाद।